चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं ऐसे 10 सॉफ्टवेयर की जो कि आपको अपने नए लैपटॉप और कंप्यूटर में जरूर डालने चाहिए। ऐसे 10 सॉफ्टवेयर जो हर कंप्यूटर और हर लैपटॉप में होने चाहिए। तो बात करते हैं नंबर वन की। पहला है एक वेब ब्राउजर। अब देखो, वेब ब्राउजर पहले से आता है, लेकिन बहुत सारे लोग एज और इसको पसंद नहीं करते माइक्रोसॉफ्ट को, तो एक आपको ब्राउजर चाहिए। मैं कहता हूं आप गूगल क्रोम इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको गूगल क्रोम नहीं पसंद तो आप कोई और भी डाल सकते हैं, मोजिला फायरफॉक्स डाल सकते हैं। अपनी चॉइस का कोई भी एक फास्ट वेब ब्राउजर आपके कंप्यूटर में जरूर से जरूर होना चाहिए। अगली चीज जो दूसरे नंबर पर है वो है क्लाउड स्टोरेज। जी हां, देखो भाई, आपकी फाइल ऐसा हो सकता है आपने कंप्यूटर में सेव की, हार्ड डिस्क फेल हो गई या कुछ भी हो गया, आपको अपनी फाइल क्लाउड पर भी स्टोर करनी चाहिए। सेंसिटिव डेटा और पर्सनल डेटा की बात नहीं कर रहा हूं, कोई प्रोजेक्ट फाइल या ऐसे कोई भी फाइल जो आप स्टोर करना चाहते हैं उसको क्लाउड पे करना चाहिए और क्लाउड सर्विस आपके उसमें होनी चाहिए। अब क्लाउड क्या, गूगल ड्राइव, आपके लैपटॉप में गूगल ड्राइव की सॉफ्टवेयर जो एप्लीकेशन है वो होनी चाहिए। आप चाहें तो वन ड्राइव इस्तेमाल कर सकते हैं, ड्रॉप बॉक्स इस्तेमाल कर सकते हैं, मेगा इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी क्लाउड स्टोरेज आपके उसमें होना चाहिए लैपटॉप में, तो उसका सॉफ्टवेयर भी मस्ट है, इसलिए मैंने इसको सेकंड नंबर पर रखा है। Cloud storage it's very important. अगली चीज होनी चाहिए कोई भी म्यूजिक स्ट्रीमिंग का सॉफ्टवेयर। भाई मस्ती में आप गाने सुन सको। वो जमाना जा चुका है जब हम एम पी थ्री डाउनलोड करते थे। कितने लोग हैं जो सावन के आने के बाद, गाना ऐप के आने के बाद, स्पॉटिफाई के आने के बाद एम पी थ्री डालते हैं? बहुत कम लोग होंगे जो अभी भी ओल्ड फैशन है। वैसे मैं भी उनमें से हूं, मैं आज भी एम पी थ्री डाउनलोड करता हूं, लेकिन आजकल जमाना वो नहीं है मेरे दोस्त। दुनिया बहुत आगे बढ़ चुकी है, अब लोग सब ऐप इस्तेमाल करते हैं। तो वो सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में होना चाहिए, इसलिए मैंने इसको तीन नंबर पर रखा है। तीसरे नंबर पर आप स्पॉटिफाई डाल सकते हैं, जियो सावन या कोई भी एक सॉफ्टवेयर डाल लो अपने चॉइस का, जिससे आप गाने सुन सको। तो ये चीज आपके उसमें जरूर होनी चाहिए। अगली चीज आपके लैपटॉप में और होनी चाहिए वो है ऑफिस ऐप्स, यानी Microsoft Office, MS Office, PowerPoint, Word, ये होना चाहिए। अगर आपके पास पैसे नहीं हैं और आप इसके क्रैक वर्जन नहीं इस्तेमाल करना चाहते, आप बहुत अच्छे इंसान हो, मतलब ज्यादा ही लीगल इंसान हो, तो आप ओपन ऑफिस इस्तेमाल कर सकते हो। ये फ्री मिलता है, लिब्रे ऑफिस करके आता है वो मिलता है, बहुत सारे ऑफिस सूट आते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट आप डाउनलोड और इस्तेमाल कर सकते हो। ओपन सोर्स भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं। तो मेरे कहने का मतलब है ऑफिस के काम करने का, टाइपिंग का, प्रेजेंटेशन बनाने का, ये सब बनाने का जो सॉफ्टवेयर है, आसान भाषा में कहें जिन लोगों को समझ नहीं आता कि भाई माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस होना चाहिए आपके लैपटॉप में। खुदा ना खास्ता आपको कोई बहुत जरूरत काम हो जाए लेटर वगैरह टाइप करने का, तो आपके पास कुछ होगा नहीं, प्रेजेंटेशन देखनी पड़े, वो सब देखनी पड़े, तो उसके लिए आपके पास ये होना चाहिए। पीडीएफ रीडर भी आपके पास जरूर से जरूर होना चाहिए। अगर आपके पास मॉडर्न वेब ब्राउजर है जैसे कि गूगल क्रोम, तो आपको जरूरत नहीं है एक्सटर्नल एक पीडीएफ व्यूअर की, एडिट तो नहीं कर पाओगे, लेकिन वीवर की मतलब ज़रूरत नहीं है, गूगल क्रोम ही देख लेता है। बाकी ऑफिस सूट आपके पास होना चाहिए। पांचवें नंबर पर है कोई भी इमेज एडिटर। अब मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि फोटोशॉप ही डालो, और फोटोशॉप हर कोई इस्तेमाल कर भी नहीं पाता, तो आपको पेंट डॉट नेट जो आपको फ्री मिल जाता है, गिम्प या जिम्प बोलते हैं, जो भी बोलते हो आप, वो भी एक ओपन सोर्स एक फ्री सॉफ्टवेयर है, वो आप डाल सकते हो। फोटोस्केप डाल सकते हो। तो कोई भी इमेज एडिटर आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। कोई भी फोटो एडिट करनी है, लोगो बनाना है, थोड़ा सा फोटो का करेक्शन करना है, इफेक्ट डालने हैं, फिल्टर डालने हैं लैपटॉप में या कंप्यूटर में, कभी भी जरूरत पड़ सकती है आपको, तो वो तो भाई जरूर होना चाहिए। मैं हमेशा डालता हूँ, ये सारे सॉफ्टवेयर मेरे आपको कंप्यूटर में मिल जाएंगे, मैं पर्सनली इस्तेमाल करता हूँ ये सारी चीजें। छठे नंबर पर है कोई भी एंटीवायरस। भाई ये मैं इस्तेमाल नहीं करता, अभी इस्तेमाल करने लगा हूं, लेकिन ज्यादातर मुझे इसकी जरूरत पड़ती नहीं है। कौन सा एंटीवायरस सागर भाई? कोई भी एंटीवायरस फ्री वाला, पैसे नहीं है तो। लेकिन अगर पैसे हैं, एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन चाहते हो तो भाई प्रीमियम एंटीवायरस, अच्छा सब्सक्रिप्शन पूरा एक खरीद के जाओ, मार्केट से जाओ, ऑनलाइन खरीदो और अच्छा एंटीवायरस इस्तेमाल करो अपने कंप्यूटर में। यह आपको वायरसेस, आपकी ऐसे आउटडेटेड ऐप्स और बहुत सारी चीजों से बचाएगा। इनफैक्ट ये आपके कंप्यूटर को ट्वीक करने में भी मदद करेगा, तो बहुत अच्छी बात है, एंटीवायरस तो होना ही चाहिए। सातवें नंबर पर है वो हुकुम का इक्का। ये तो भाई नहीं आपके लैपटॉप में, लैपटॉप में भैया क्या आप सही के पीसी यूजर हो भी। मैं बात कर रहा हूं वीएलसी मीडिया प्लेयर की, बहुत ही प्यारा मीडिया प्लेयर जो बहुत वक्त से चल रहा है और अब भी मार्केट को एकदम धूम मचाए हुए है। फ्री मिल जाता है वीएलसी मीडिया प्लेयर, आप कोई भी MP3 file, MP4 file, कोई भी गाने कुछ भी इससे प्ले कर सकते हो, वीडियो प्ले कर सकते हो। बहुत ही प्यारा लाइट वेट मीडिया प्लेयर है जो कि सबके लैपटॉप या कंप्यूटर में होना ही चाहिए। कोई एक्सक्यूज नहीं है यार इसको नहीं डालने का। कितना ऑसम मीडिया प्लेयर है। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, बट मैं बता रहा हूं कि वीएलसी मीडिया प्लेयर मेरा फेवरेट मीडिया प्लेयर है और मैं इसे बहुत पहले से इस्तेमाल कर रहा हूं। इनफैक्ट आपके लैपटॉप में तो ऑलरेडी डला भी होगा, जिन लोगों को नहीं डला तो क्या कर रहे हो यार, डाल लो। आठवें नंबर पर है फाइल कंप्रेशन। फाइल कंप्रेशन मतलब भाई फाइल कंप्रेस करके आर्काइव बनाने का। अब देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि जो जिप आता है, जो पहले से आर्काइव बनाने का विंडोज में बाय डिफॉल्ट आता है, वो खराब है। नहीं नहीं, छोटी मोटी फाइल्स के लिए इट्स वेरी गुड, बट आपको ज्यादा कंप्रेशन चाहिए तो आप विनरार डाल सकते हो, ये भी फ्री मिल जाता है। अब आपको प्रीमियम खरीदना इन लोगों का, वो खरीदना तो वो आपके ऊपर है। सेवन जिप डाल सकते हो, सेवन जे फॉर्मेट में कंप्रेशन करता है, वो बहुत अच्छा है, बहुत लाइट वेट है। अगर आपका हैवी कंप्यूटर नहीं है, ज्यादा रिसोर्स नहीं खर्च करना चाहते हो, सेवन जिप डाल लो, सेवन जे सेवन जिप वो बहुत बढ़िया है। विनरार डाल सकते हो आप, वो भी बहुत बढ़िया है। कुछ भी नहीं डालना तो आप जो विंडोज का जिप फीचर है वो भी इस्तेमाल कर सकते हो, बट मैं रिकमेंड करूंगा कि एक एक्स्ट्रा डाल लो, अच्छा रहता है, क्योंकि कई बार ऐसी फाइल्स आती हैं जो सेवन जिप में होती हैं, रार में होती है, आर ए आर आर्काइव्स होती हैं, तो उसके लिए विनरार और सेवन जिप ही काम करता है। डिफॉल्ट जो जिप फीचर है विंडोज का वो रार फाइल्स को ओपन नहीं कर पाता, तो ये भी होना चाहिए आपके पास। नौवें नंबर पर है क्लिपबोर्ड मैनेजर। क्लिप क्लिप करके आता है एक, और बहुत सारे क्लिपबोर्ड मैनेजर हैं। अब क्या होता है कि यार विंडोज में अगर आप कोई एक चीज कॉपी करके रखते हो तो क्लिपबोर्ड पे वही कॉपी होकर रहती है, लेकिन अगर आपके पास क्लिपबोर्ड मैनेजर आता है तो आप तीन चार चीजें अपनी कॉपी करके रख सकते हो अलग अलग एंड पेस्ट कर सकते हो कोई भी एक चीज सेलेक्ट करके। जैसे अगर मैंने कोई पैराग्राफ कॉपी किया तो मेरे तो टेक्स्ट वही कॉपी है, मैं और उसके अलावा और कोई कॉपी नहीं कर सकता। अगर मैं वो नेक्स्ट कॉपी करूंगा तो पिछले वाला चला जाएगा। लेकिन क्लिपबोर्ड मैनेजर होगा तो एक साथ आप कई सारे पैराग्राफ कॉपी करके रख सकते हो और जो भी पैराग्राफ पेस्ट करना चाहते हो अपने कॉलेज का प्रोजेक्ट बनाते वक्त, ईमेल टाइप करते वक्त या कुछ भी करते वक्त, तो आप कर सकते हो। तो क्लिपबोर्ड मैनेजर एक होना चाहिए, ये अच्छी चीज है, आ, मैं इसको रिकमेंड करता हूं। अगली और आखिरी चीज है कि कोई भी पासवर्ड मैनेजर या कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर जो आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जनरेट करने में मदद करे। पासवर्ड मैनेजर्स क्या होते हैं कि आपके पासवर्ड को स्टोर रखते हैं, पासवर्ड याद करने में मदद करते हैं, आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जनरेट कराने में मदद करते हैं। तो अब ये कौन सा, कोई भी अच्छा वाला, लेकिन ये कोई इतना नेसेसरी नहीं है। अगर आप अपने पासवर्ड खुद ही स्ट्रॉन्ग कर सकते हो, जैसे कि मैं कहूं आपको कि एक एक परफेक्ट पास, पासवर्ड की क्या एग्जाम्पल होता है, क्या एग्जाम्पल है, देखो भाई उसमें स्पेशल सिंबल वगैरह होने चाहिए, स्मॉल ए बी सी डी, बड़ी ए बी सी डी और नंबर्स, और ये सारों को कंबाइन करके एक आठ से नौ डिजिट का जो भी है पासवर्ड आप बनाओ, तो ये स्ट्रॉन्ग इनफ होता है। आपको ऐसे वर्ड इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए जो डिक्शनरी में मिल जाते हैं, राइट। अगर आप उन्हें इस्तेमाल कर भी रहे हो तो symbol, special characters, small letters, capital letters, number, इन सबसे कंबाइन करके एक ऐसा पासवर्ड बनाओ और उसे किसी तरह से मेमोराइज करो तो वह बढ़िया रहता है। मेमोराइज नहीं कर पाते तब पासवर्ड मैनेजर का रोल आता है, जो कि बहुत अच्छी चीज होती है, बट मेक श्योर आप बहुत रेपुटेटेड पासवर्ड मैनेजर इस्तेमाल करें। तो ये थे ऐसे 10 सॉफ्टवेयर जो हर किसी के लैपटॉप में होने चाहिए, कंप्यूटर में होने चाहिए, नो एक्सक्यूजेस। नॉर्मल टास्क करने के लिए सब चीज़ें, अगर आप एक एक्स्ट्रा मतलब एक बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी यूजर हो तब आप और इसके अलावा सॉफ्टवेयर डाल सकते हो। इनके अलावा जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो अलग-अलग प्रोफेशन, अलग-अलग काम के हिसाब से होते हैं। जैसे ही अगर आप एक यूट्यूबर हो तो कुछ सॉफ्टवेयर और एक्स्ट्रा होंगे आपके लैपटॉप में, एक वीडियो एडिटर होगा, फोटोशॉप होगा, है ना, ये सारी चीज़ें होंगी। अगर आप ग्राफिक्स डिज़ाइनर हो तो आपके पास लाइटरूम होगा, है ना, इफेक्ट डालने के लिए, फोटोशॉप होगा, फोटोस्केप होगा, पेंट नेट, ये सब, ये सब सारी सारी चीज़ें होंगी। अगर आप गाने सुनते हो तो आपके उसमें कुछ ज़्यादा होगा ही नहीं। ये अगर वेब डेवलपर हो तो आपके पास कोई what you see is what you get designer होगा, सी एस एस डिज़ाइन करने का होगा, माइक्रोसॉफ्ट का इंप्रेशंस आता था, अब तो आता नहीं, आता है नहीं आता पता नहीं, लेकिन हमारे ज़माने का सॉफ्टवेयर है, माइक्रोसॉफ्ट का इंप्रेशंस आता था जिसमें वेब डेवलपमेंट होती थी। तो ये टोटली डिपेंड करता है कि आप क्या करना चाहते हो अपने लैपटॉप से। उस तरह के सॉफ्टवेयर इसके अलावा आप डाल सकते हो। जो बेसिक सॉफ्टवेयर होते हैं जो सबके पास होने चाहिए, उनकी लिस्ट मैंने आपको बता दी। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे जरूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, और ऐसी वीडियो में और भी बताऊंगा, कुछ अलग सॉफ्टवेयर के बारे में बात करूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है, अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन चेक करो। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। जी हाँ, मैं आपको इथिकल हैकर बना सकता हूं, बस आपको डिस्क्रिप्शन चेक करना है। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and Good bye.